नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में पंचायतों के अधीन हुए पारा शिक्षक। Jharkhand सरकार ने पारा शिक्षकों से संबंधित सहायक अध्यापक सेवा शर्त नियमावली 2021 लागू कर दी है। कैबिनेट की स्वीकृति के बाद स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने सोमवार को इससे संबंधित संकल्प व अधिसूचना जारी कर दी। इसी के साथ राज्य में समग्र शिक्षा अभियान के तहत कार्यरत बासठ हजार आठ सौ छियानवे पारा शिक्षक अब सहायक अध्यापक कहलाएंगे। इनके मानदेय में भी वृद्धि की गई है, जो 1 जनवरी 2022 से ही लागू होगी। साथ ही पारा शिक्षक 60 वर्ष तक सेवा शर्त में बने रहेंगे। लागू नियमावली के तहत प्राथमिक सहायक अध्यापक कक्षा 1 से 5 के लिए नियुक्त पंचायतों के अधीन होंगे। मतलब यह है कि इनका प्रशासनिक सह अनुशासनिक प्राधिकार पंचायत होगी तथा पंचायत स्तरीय प्राधिकार का अध्यक्ष मुखिया होंगे। Jharkhand में मौसम का मिजाज फिर बदलने वाला है। फिलहाल आसमान साफ है, लेकिन 16 फरवरी से मौसम बदलने का अनुमान है। यह सिलसिला करीब एक सप्ताह तक चलने की संभावना है। वहीं मौसम विभाग ने 19 फरवरी को राज्य के एक से दो स्थानों पर हल्के से मध्य दर्ज की बारिश की संभावना जताई है। मौसम केंद्र Ranchi के अनुसार 15 फरवरी तक मौसम मुख्यतः शुष्क रहेगा तथा आसमान साफ रहेगा। वहीं 16 फरवरी से मौसम में बदलाव दिखने लगेगा। इस दौरान आंशिक बादल के साथ गर्जन वाले बादल भी बन सकते हैं। यह सिलसिला आगामी 18 फरवरी तक रहेगा। हालांकि 18 फरवरी को मौसम मुख्यतः शुष्क रहेगा तथा आंशिक बादल छाए रहेंगे। मैट्रिक इंटर परीक्षा को लेकर तैयारियां पूरी। वार्षिक माध्यमिक एवं इंटरमीडिएट की परीक्षा को लेकर तैयारियां अंतिम चरण में है। मैट्रिक एवं इंटरमीडिएट की परीक्षा को लेकर केंद्रों का निर्धारण कर लिया गया है। साथ ही निर्धारित केंद्रों का प्रति काउंसिल को भेज दिया गया है। हालांकि अब तक परीक्षा को लेकर तिथि का निर्धारण नहीं किया गया है। इस वर्ष मैट्रिक की परीक्षा में एक लाख छियानवे हज़ार एक सौ पचासी एवं इंटरमीडिएट की परीक्षा में चौरानवे हज़ार चार सौ चौंतीस परीक्षार्थियों ने पंजीकृत कराया है। इसमें आर्ट्स के सतहत्तर सौ छियालीस, वहीं साइंस में चौदह सौ तिरपन व कॉमर्स में दो सौ पैंतीस अभ्यर्थियों ने परीक्षा फॉर्म जमा किया है। पंचायत चुनाव में ओबीसी को आरक्षण दिए बगैर आगे नहीं बढ़ेगी Jharkhand सरकार। Jharkhand सरकार पंचायत चुनाव को लेकर एक बार फिर सक्रिय हो गई है। अभी तक की तैयारियों के हिसाब से माना जा रहा है कि अन्य पिछड़ा वर्ग को आरक्षण का लाभ दिए बगैर सरकार पंचायत चुनाव के लिए कदम नहीं बढ़ाएगी। मध्य प्रदेश सरकार का सुप्रीम कोर्ट में हश्र देख चुकी राज्य सरकार इस मसले पर फूंक फूंक कर कदम बढ़ा रही है। उन राज्यों की तैयारियों पर भी Jharkhand सरकार नजर रखे हुए हैं, जहां पंचायत चुनाव तो होना है, लेकिन ओबीसी आरक्षण पर कोई निर्णय नहीं लिया जा सका है। पड़ोसी राज्य उड़ीसा के चुनाव प्रक्रिया और वहां आरक्षण की स्थिति का भी Jharkhand सरकार अध्ययन करेगी।
Jharkhand में गर्भवती महिलाओं को लेकर बड़ी रिसर्च, 100 में से 8 महिलाएं हाई रिस्क पर। Jharkhand में प्रति 100 में से 8 गर्भवती महिलाएं हाई रिस्क में आती है, जिनके सुरक्षित प्रसव के लिए विशेष देखभाल जरूरत होती है। इसके तहत न केवल चिकित्सकों की निगरानी में उनकी नियमित जांच जरूरी है, बल्कि किसी प्रकार की समस्या होने पर सही उपचार भी आवश्यक होता है ताकि जच्चा और बच्चा दोनों स्वस्थ रहे। प्रधानमंत्री सुरक्षित मातृत्व अभियान के तहत अब ऐसी हाई रिस्क वाली गर्भवती महिलाओं की ट्रैफिकिंग, उनकी नियमित जांच तथा सुरक्षित प्रसव कराने की जिम्मेदारी सहिया को दी जाएगी, जिसके लिए सहिया को जहां पाँच सौ रुपये के अतिरिक्त प्रोत्साहन राशि दी जाएगी, वहीं गर्भवती महिलाओं को भी जांच के लिए आने जाने के लिए सौ रुपये प्रदान किए जाएंगे। चारा घोटाले में सबसे बड़े मामले में भाग्य का फैसला आज। चारा घोटाले के डोरंडा कोषागार से एक सौ उनचालीस करोड़ की अवैध निकासी के मामले में मंगलवार को बिहार के पूर्व सीएम लालू प्रसाद समेत निन्यानवे आरोपियों के भाग्य का फैसला होगा। चारा घोटाले के इस सबसे बड़े मामले की सीबीआई की विशेष न्यायाधीश एसके शशि की अदालत ने उनतीस जनवरी को मामले में बहस पूरी हो गई थी। 15 फरवरी फैसले की तारीख निर्धारित की गई है। बिरसा मुंडा एयरपोर्ट में देखने को मिलेगी Jharkhand की पारंपरिक कला। बिरसा मुंडा एयरपोर्ट आने वाले दिनों में अलग की ही रूप में दिखाई देगा। यहाँ Jharkhand की जनजातीय सांस्कृतिक परंपरा कला के नमूने से एयरपोर्ट परिसर को सजाया जाएगा। यह पारंपरिक कलाकृतियाँ एयरपोर्ट के टर्मिनल के अंदर बनाई जा रही है ताकि Jharkhand से बाहर आने जाने वाले विमान यात्री Jharkhand की अनमोल कला और संस्कृति को जान सके। पहले चरण में टर्मिनल के अंदर सोहराई आर्ट की प्रस्तुति की जा चुकी है। दूसरे चरण में टर्मिनल के छत पर फूल पक्षियों को दर्शाया गया है। कोडरमा में धारा 144 लागू, पुलिस प्रशासन ने निकाला फ्लैग मार्च। कोडरमा जिले में हाल के दिनों में उत्पन्न विवाद व तनाव की स्थिति को देखते हुए जिला प्रशासन ने धारा 144 लागू कर दी है। इसके तहत अब चार या चार से अधिक व्यक्तियों के एक साथ एकत्रित होने, लाठी, भाला, पारंपरिक अस्त्र शस्त्र के साथ एकत्रित होने पर रोक रहेगी। साथ ही बिना अनुमति के जुलूस, धरना प्रदर्शन, सड़क जाम आदि करने पर प्रतिबंध रहेगा। इसके साथ ही अन्य सख्ती रहेगी। वहीं दूसरी ओर सोमवार को अलग अलग जगहों पर पुलिस प्रशासन की टीम ने एहतियातन फ्लैग मार्च निकाला। यह कदम कुछ दिनों से सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे भ्रामक वीडियो व भड़काऊ संदेश से बचने की अपील के साथ उठाया गया है। डिजिटल बीट पुलिसिंग में Jharkhand का पहला जिला बना गुमला। गुमला जिला अब स्मार्ट पुलिसिंग की ओर बढ़ रहा है। जिले में डिजिटलाइजेशन को बढ़ावा देने, पुलिस की सक्रियता बढ़ाने, शांति व्यवस्था बनाए रखने एवं क्राइम पर लगाम लगाने के लिए पुलिस विभाग की ओर से digital beat police QR based attendance system launch किया गया है। पूरे Jharkhand राज्य में digital beat police QR based attendance system नहीं है। इस सिस्टम को शुरू करने वाला गुमला Jharkhand राज्य का पहला जिला बन गया है।
Jharkhand में कोरोना के 124 नए केस मिले, जबकि तीन सौ इकहत्तर मरीज स्वस्थ हुए हैं। Jharkhand में कुल एक्टिव केस की संख्या 1623 है। भारत में तेईस हजार छः सौ तेरह नए केस मिले, जबकि अठहत्तर हजार सात सौ नब्बे मरीज स्वस्थ हुए। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या चार लाख बीस हजार तीन सौ चौदह है। हिरन का शिकार करते बेतला पार्क से हथियार सहित दो गिरफ्तार, तीन हुए फरार। लातेहार जिला अंतर्गत बेतला नेशनल पार्क के छिपादोहर वन प्रक्षेत्र से दो शिकारियों को पांच भरठुआ बंदूक के साथ गिरफ्तार किया गया है, जबकि तीन शिकारी भागने में सफल रहे। पलामू टाइगर रिजर्व प्रबंधन और पुलिस द्वारा शिकारियों के खिलाफ चलाए जा रहे छापेमारी अभियान के दूसरे दिन सफलता मिली है। गिरफ्तार शिकारियों में छिपादोहर थाना क्षेत्र के चुंगरू गांव के कृष्ण सिंह व अशोक सिंह शामिल हैं। Jharkhand में निवेश करने को उत्सुक है अमेरिकी कंपनियां। अमेरिकी कंपनियां राज्य के कई क्षेत्रों में निवेश को इच्छुक हैं। सोमवार को मुख्यमंत्री hemant Soren से मुलाकात में US consul general and Kolkata Melinda M Pavek ने यह जानकारी दी। इस मौके पर मुख्य सचिव सुखदेव सिंह, मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव राजीव अरुण एक्का, उद्योग सचिव पूजा सिंघल एवं US consul general in Kolkata के सहयोगी पॉलिटिकल इकोनॉमिक अफसर Travis Cavalry, economic specialist Sangeeta Dey Chanda, media specialist Deepa Dutta एवं foreign service national investigator Abhijit Sharma मौजूद थे। गढ़वा में 40 करोड़ की आठ योजनाओं का शिलान्यास। गढ़वा विधानसभा क्षेत्र के गढ़वा एवं रमकंडा प्रखंड में सोमवार को करीब 40 करोड़ रुपए की लागत से बनने वाली आठ योजनाओं का शिलान्यास किया गया। गढ़वा विधायक सह जल एवं स्वच्छता मंत्री मिथिलेश ठाकुर के प्रतिनिधि के रूप में उपस्थित बीस सूत्री जिला उपाध्यक्ष नितेश सिंह, झामुमो जिला अध्यक्ष तनवीर आलम, सचिव मनोज ठाकुर एवं महिला मोर्चा जिला अध्यक्ष अंजलि गुप्ता ने संयुक्त रूप से पूजा अर्चना कर नारियल फोड़कर एवं शिलापट का अनावरण कर इन योजनाओं का शिलान्यास किया। राज्यपाल ने किया एचईसी का दौरा। राज्यपाल रमेश बैस सोमवार को एचईसी पहुंचे, जहां एफएफपी प्लांट में एलपीजी से चलने वाली फर्नेस का उद्घाटन किया। राज्यपाल रमेश बैस ने कहा कि कुछ दिनों पहले एचईसी के अधिकारी उनके पास आए हुए थे। उन्होंने एचईसी की समस्याओं को रखा। उन्होंने बताया कि वे लंबे समय से राजनीतिक में रहे हैं और 35 साल से पीएसयू का मेंबर और चेयरमैन रहने का अनुभव रहा, इसलिए पीएसयू की वर्किंग को मैं बेहतर ढंग से जानता हूं। जब एचईसी के अधिकारी उनके पास गए थे तो उन्होंने अपनी समस्याओं से अवगत कराया था।
घेरा डालो डेरा डालो आंदोलन 15 फरवरी से। नई विधानसभा के पास मैदान में 15 फरवरी से घेरा डालो डेरा डालो आंदोलन की शुरुआत होगी। आयोजन Jharkhand आंदोलनकारी संघर्ष मोर्चा करेगा। यह जानकारी मोर्चा की प्रेस वार्ता में कार्यकारी अध्यक्ष राजू महतो ने दी। उन्होंने बताया कि पूर्व में बिरसा चौक के समीप एकत्रित होकर भगवान बिरसा की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर आंदोलन स्थगित के लिए रवाना होंगे। इसमें कई जिला से आए Jharkhand आंदोलनकारी काफी संख्या में शामिल होंगे। इस आंदोलन के माध्यम से आंदोलनकारियों के मान सम्मान और पेंशन की मांग की जाएगी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.